हेलो दोस्तों, ये है Suzuki Gixxer ABS naked 155 BS6 का 2021 मॉडल। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि इसमें क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं, माइलेज क्या है, इसकी ऑन रोड कीमत कितनी है। इसमें टोटल पांच कलर का ऑप्शन मिलता है। ये है gixxer का मेटालिक ट्राइटन ब्लू कलर और ये है इसका ब्लैक कलर और ये है इसका पर्ल मिरा रेड कलर। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो इसकी जो हेडलाइट की जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक बनाई गई है और यहाँ पर आपको जो है नंबर प्लेट लगाने का ऑप्शन मिल जाता है। और इसकी जो हेडलाइट में आपको फुली एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है। जैसा कि मैं इसको ऑन कर देता हूं तो यहाँ से आप इसकी लो बीम को देख सकते हो। अब मैं आपको इसकी हाई बीम को भी ऑन करके दिखा देता हूं। तो यहाँ से आप इसकी हाई बीम की लाइट को भी देख सकते हो। अब चलते हैं दोस्तों इसके नीचे की साइड में। तो यहाँ से आप इसके फ्रंट मडगार्ड को देख सकते हो जो कि ग्लॉसी फिनिश में दिया गया है, जिसके ऊपर suzuki का लोगो मिल जाता है। और यहाँ पर आपको फ्रंट में single channel ABS braking system मिल जाता है। और इसके फ्रंट वाले टायर के साइज़ की बात करें तो यहाँ पर अस्सी सौ सत्रह का टायर साइज़ दिया गया है। इसमें एमआरएफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और इसके एलॉय व्हील के ऊपर आपको जो है स्टिकरिंग मिल जाती है लाइट ग्रीन कलर की। और इसके जो एलॉय व्हील हैं वो फुली ब्लैक कलर के दिए गए हैं। और इसके फ्रंट में आपको जो है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं दोस्तों, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। तो बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसमें फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल दिया है, जैसा कि यहाँ से आप इसकी डिस्प्ले को देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको suzuki की ब्रांडिंग मिल जाती है। इसके ऊपर की साइड में एक एलईडी की वाइट कलर की लाइट दी गई है और यहाँ पर आपको जो है वार्निंग इंडिकेशन लाइट, abs की इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको ट्रिप को मीटर एडजस्ट करने के लिए बटन दी गई है। यहाँ पर आपको turn signal indication light, gear indication light और मेन हेडलाइट इंडिकेशन लाइट और यहाँ पर आपको जो है engine malfunction indication light देखने को मिल जाती हैं। और यहाँ पर आपको गियर पोजीशन इंडिकेशन, यहाँ पर आरपीएम की रीडिंग, यहाँ पर आपको किलोमीटर की रीडिंग और यहाँ पर किलोमीटर पर आवर स्पीड की रीडिंग और यहाँ पर आपको फ्यूल की रीडिंग और यहाँ पर आपको जो है क्लॉक भी मिल जाती है इस बाइक के अंदर। और यहाँ से आप इसके मीटर कंसोल को एडजस्ट कर सकते हैं और ये इसका की पॉइंट है। और यहाँ पर आपको हैंडल बार रोड मिल जाती है ब्लैक फिनिश में। और इसकी जो साइड मिरर है काफ़ी यूनिक डिजाइन के दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको जो है पासिंग स्विच और low beam, high beam switch, indicator और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। अब इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है इंजन किल का स्विच मिल जाता है और इसके नीचे की साइड में सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसका जो लुक है वो काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है। ब्लू कलर के ऊपर व्हाइट कलर के ग्राफिक्स काफ़ी अट्रैक्टिव लुक देते हैं इस बाइक को। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर suzuki का थ्री में लोगो मिल जाता है क्रोम फिनिश के साथ। और इसके फ्यूल टैंक के काउल के ऊपर gixxer का लोगो दिया गया है। यहाँ पर आपको ग्राफिक्स मिल जाते हैं व्हाइट कलर के और यहाँ भी आपको gixxer का बड़ा सा ग्राफिक्स दिया गया है। और यहाँ से आप इसके फ्यूल टैंक की डिज़ाइन को देख सकते हो जो कि काफ़ी मस्कुलर सी दी गई है। यहाँ भी आपको ड्यूअल टोन कलर देखने को मिल जाता है। इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 12 लीटर की दी गई है। काफ़ी बड़ा फ्यूल टैंक इस बाइक में आपको देखने को मिल जाता है। और इसके नीचे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश मिल जाती है और एसईपी का लोगो मिल जाता है। और इसके बैटरी पैनल पर ग्रे कलर की कॉम्बिनेशन मिल जाती है। इसके पीछे वाले टायर के साइज की बात करें तो 140 60 17 का टायर साइज दिया गया है। एमआरएफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। पीछे वाला जो टायर है वो रेडियल का दिया गया है और यहाँ पर आपको लेमन कलर की स्टिकरिंग देखने को मिल जाती है इसके एलॉय व्हील के ऊपर। और इसके पीछे की साइड में स्विंग आर्म टाइप का सस्पेंशन मिल जाता है जो कि सिंगल दिया गया है। और इसके रियर की साइड में आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है। इसमें आपको जो है फ्रंट में ही सिंगल चैनल abs मिलता है, पीछे की साइड में abs ब्रेकिंग सिस्टम नहीं दिया गया है, जैसा कि ये सिंगल चैनल abs बाइक है। और यहाँ से आप इसके पीछे वाले टायर को देख सकते हो जो कि काफ़ी चौड़ा दिया गया है। अब बात करें इसके पीछे वाले साइड की तो यहाँ पर आपको कलर के हिसाब से ब्लू कलर के ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको जो है एलईडी की टेल लैम्प मिल जाती है, जैसा कि यहाँ से आप इसकी डिज़ाइन को देख सकते हो जो कि काफ़ी यूनिक दी गई है। और इसका जो मडगार्ड है पीछे वाला काफ़ी चौड़ा है और यहाँ पर आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब वाले और नीचे की साइड में रिफ्लेक्टर दिया गया है। अब चलते हैं इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ से इसकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक देखने को मिल जाती है पीछे की साइड से। और ये इसकी जो सीट है दोस्तों जो कि दो पार्ट में डिवाइड की गई है और इसकी जो कुशनिंग है और जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी मिल जाती है इस बाइक में। और इसकी सीट काउल के नीचे की साइड में आपको जो है लॉकर मिल जाता है सीट के लिए। और यहाँ से आप इसके पैनल के ग्राफिक्स को देख सकते हो, सेम स्टिक और ग्राफिक्स यहाँ भी आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको जो इसके लेफ्ट हैंड साइड में आपको एक कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड मिल जाता है। इसका जो चेन सेट कवर है वो प्लास्टिक का दिया गया है। और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है पिलियन के लिए और यहाँ पर राइडर के लिए भी एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है। इस बाइक में आपको फाइव गियर का मैनुअल सेटअप मिल जाता है और नीचे की साइड में साइड स्टैंड और मैन स्टैंड भी दिए गए हैं और 160 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है इस बाइक में, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके इंजन का जो कलर है वो मैट ब्लैक फिनिश में दिया गया है। इसके ऊपर suzuki की ब्रांडिंग मिल जाती है। अब बात करें दोस्तों इसके इंजन और पावर की, तो इसमें 155 सीसी का air cooled four stroke single cylinder two valve BS6 fuel injected engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 13.6 पीएस की 8000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 13.8 एनएम का 6000 आरपीएम पर। इसमें मिलता है फाइव स्पीड गियर बॉक्स। इसका टोटल वेट है 141 केजी। अब दोस्तों चलते हैं इसके इंजन की दूसरी साइड में, तो यहाँ भी आपको suzuki की ब्रांडिंग मिल जाती है। इस बाइक में किक स्टार्ट का ऑप्शन नहीं दिया गया है और यहाँ पर आपको जो इंजन ऑयल का कैप और यहाँ पर ऑयल फिल्टर का कैप दिया गया है। और यहाँ पर आप इसके कैटलिटिक कन्वर्टर को देख सकते हो जिसके ऊपर एक मेटल की प्लेट लगाई गई है। और यहाँ पर आपको ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाता है जो कि इसके एग्जॉस्ट के कॉर्नर पे दिया गया है। तो जैसा कि यहाँ से आप इसके नीचे की डिजाइन को भी देख सकते हो और यहाँ पर आपको जो है इंजन ऑयल को भी चेक कर सकते हो इसके नीचे की साइड से। और यहाँ पर आपको जो है ब्रेक पैड और एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है राइडर के लिए। और यहाँ से आप इसके ब्रेकिंग सिस्टम को देख सकते हैं। अब बात करें इसके एग्जॉस्ट के डिज़ाइन की, तो यहाँ पर आपको क्रोम की प्लेट मिल जाती है इसके साइड में और इसके रियर साइड में भी क्रोम की प्लेट देखने को मिल जाती है जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर रही है। तो दोस्तों मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड सुना देता हूं। तो बाइक जो है दोस्तों वो स्टार्ट हो चुकी है। तो दोस्तों अब आप इसके इंजन के साउंड को सुन सकते हो, यहाँ से आप इसके इंजन के साउंड को नोट कर सकते हो। और दोस्तों मैं आपको इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी नोट करा देता हूं। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी नोट कर सकते हो। आपको इसके इंजन का साउंड और इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब दोस्तों बात करें इसके माइलेज की, तो इस बाइक में आपको 45 से 50 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं तो। तो बात करें इसके प्राइस की, तो दोस्तों इसकी जो ऑन रोड कीमत है वो है एक लाख छियालीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है VIVAAN SUZUKI Belgachia road Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आपके मन में कोई डाउट या सवाल है तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ लेना। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। Thank you दोस्तों।